वीडियो के इंदर आज उन्बॉक्स और रिव्यू करने वाले है एक बड़ी ऐसी बोट की स्मार्ट वाच जो है प्रेमिया खास बात करें 1.39 इंच का इसका अमॉलेट डिस्पले दिया गया है और सबसे खास बात इसमें आपको ब्लूटूथ कॉलिंग मिल जाती है बॉक्स के बीचे डेट सारे स्पेसिफिकेशन सबके बारे में बात करेंगे पहले प्राइजिंग देखें बॉक्स पे आट एजार नौन सोन अब्बे रुपए इसकी प्राइजिंग है बट इस वक्त ये आमेजॉन पे आपको सस्ती सी कीमत में मिल जाएगा क्या है इसकी आ बाहर निकालते हैं और देखते हैं और क्या-क्या चीजे हैं इसको जड़ा साइड रखते हैं स्मार्ट वाच चोड़ी दिर बात देखेंगे तो सबसे पहली चीज जो है इसके साथ आपको चारजिंग केबल मिल जाएगा तो यह एक मैगनेटिक चारजिंग केबल है क्वा प्रोवाइड कराता है और अच्छा कासा नजर आ रहा है और देखें और क्या चीजे हैं बॉक्स के अंदर तो वी हाफ बोट अहेड का स्टीकर और सम और मैन्वल और पेपर वर्क्स जो है देखने मिल जाएंगे वैसे अची कासी मोटी किताब भी है अंदर यह स्मार्ट स्टीकर निकालते हैं और सबसे पहले बूट अप करते हैं और देखते हैं क्या कुछ पहले नसर आता है तो बोट का लोगो आ गया है सबसे पहले और समार्ट जो है शुरू हो चुकी है सो यहां पर जो smartwatch है यह metal casing में आपको मिलती है silver finish के अंदर दी गई है जो smartwatch को एक premium look जो है देती है इसे के साथ strap की बात करें तो यह artificial leather है actually rexin है तो यह भी दिखने में जो है लगबग खुबसूरत ही नज़र आता है तो यहां पर जो colors available है दो color है black belt मिल जाएगा और यह blue belt available है quality is very good, very fine आपके आतों में खुबसूरत नज़र आएगा smartwatch के पीछे बहुत सारे sensors और इसी के साथ नीचे की तरफ we have charging pins उपर की तरफ अगर आप ध्यान देतो speaker grill जो है वो आपको देखने मिल जाती है और microphone के जो छेद है जो hole है वो भी आपको देखने मिल जाएंगे जहाँ पर calling feature को आप activate कर सकते है और calling का मजा ले सकते है तो अब दोस्तों चलते हैं कुछ internal feature की तरफ तो अगर आप watch face change करना चाहते है तो screen पर आपको tap करके रखना है और default से आप जो है जो अपने मन चाहे watch face रखना चाहे वो आप set कर सकते है तो default यह आप 6 है तो जो भी चाहिए design वो design जो है आप simply swipe करके apply कर सकते है तो बहुत ही बढ़िया है को बज़ुरत है इसके लबाँ और भी dials चाहिए तो इसके दीए हुए app के तुरू आप all dials को install क कर सकते हैं और features की बात करें तो अगर आप swipe करेंगे तो we have steps count जहापे आप steps count देख सकते है then we have heart rate sensor पीछे जो है heart rate sensor की light देखे जल रही है तो इसको आपको aware करना पड़ेगा उसके बाद में heart rate sensor काम करेंगा we have stress counting then we have player option जहापे गाने forward backward कर सकते है और phone book आ गया है यानि की calling कर करने का जो feature है वो इसमें दिया गया है नीचे की तरफ swipe करेंगे तो we have some of system options system tray जहापे dnd option जो है वो दिख जाएगा bluetooth pairing है जब आपको calling करना हो तो इस button को आपको activate करना होगा then आप bluetooth जो है बात ही कर सकते है then we have vibration option फिर है brightness को control करना तो यह बहुत अच्छी तरह से brightness control कर सकते है और we have setting option और setting में धेर सारे option है सब कुछ मैं आपको जरूर बताऊंगा we have lots of options then we have date and time और day और बैटरी कितनी चार्जड है वो तो चलिए फिर अब बढ़ते हैं sensors की तरफ के कितने सारे sensor जो है smart watch में available और जिसके use के तुरू जो है आप अपने daily data को track कर सकते है health data को track कर सकते है तो सबसे पहले heart rate sensor जो है वो आपको मिल जाएगा जहापे आप daily 24-7 जो है अपने heart rate को sense कर सकते हैं next we have stress counting option available है sleep tracking भी जो है वो आपको दिया गया है और इसी के साथ जो आखरी sensor है वो है blood oxygen sensor जहापे आप blood oxygen जो है वो measure कर सकते हैं तो यह देखे ही आ गया है 97-98% या सपास तो इतने sensors आपको जो है मिल जाते हैं इसे की साथ sports mode की बात करें तो we have activities option जहापे आपको अच्छे काज़े sports mode देखने मिल जाएंगे जैसे running है treadmill है climbing है walking है cycling है spinning दिया गया है yoga basketball football badminton free training तो इतने जो है आपको जो है sports activities option मिल जाते जैने activate करने के बाद आप अपने sports data को track कर पाएं इसको forward करना चाहते हैं या backward करना चाहते हैं आप easily कर सकते है smartwatch के तुरू और अपने गानों का मजा ले सकते हैं जैसे आप देख सकते हैं जैसे मैं forward कर रहा हूं music music आगे जा रहा है और अगर मैं backward button तबाओ तो music को आप पीछे भी ले सकते हैं इसे की साथ play and pause button भी जो है यह यहां पर काम करता है और देखे और क्या features है तो यहां पर we have always on display feature इसको activate करने के बाद आपका डिस्पले है smartwatch का वह हमेशा on ही रहेगा जैसे देखे कुछ second बाद यह कुछ इस तरह से जो है यह battery saving mode पर चला गया और always on display एक्टिवेट हो गया इसे की साथ दोस्तो voice assistant feature भी मिल इसे की साथ आपको find phone option भी मिल जाएगा अगर आप phone धून ना चाहते हैं तो smartwatch connected है और यहां पर आप देख सकते है मैं एक music play कर आँ माइक को जड़ा नजी के लिए तो music की आवाज आ रही है और यहां पर जो है मैं अगर activate कर दू Bluetooth smartwatch का तो यह music है वो directly जो है smartwatch से play होगा यह देख लिए और यह smartphone पर देखे कोई आवाज नहीं आ रही है माइक में जड़ी किया यहां पर आपको अप्सक्राइब को पहन कर आप गाने का मज़ा ले सकते हैं बाइक चलाते दौरान और हलका सा सबसे पहले तो है कॉलिंब फंक्शन के लिए इस option को आपको अन करना पड़ेगा तो यह Bluetooth पैरिंग आपके कॉलिंग के लिए और उसके बाद में क्या कीजिए आप जिसे भी कॉल लगाना चाहते है ऐसे स्वाइप कीजिए फोन बुक में जा सकते हैं वहां पे आपने जो यह बिनर्ण कर लिए आप आड कर सकते हैं बोल खेटी लगाओंगा मैं क गॉल लगाने वाढ़ क्लिंग के लिए उस पर हम कॉल करेंगे तो यह जो है इस जो है डाइल करते हैं और आप देख सकते हैं कि कॉलिंग जो है वो जा रही है और मुझे माइक फोड़ा में नजदीक ले लता हूँ कि लिए कॉलर टून जो प्ले हो रही है कि मेरी थड़ कालों सब्सक्राइब को म कि अवाज और शुवार कालो जो कि अवालो नहीं जानती है जान जाओ गे वीडियो देता हूं मैं ठीक है तो बहुत बढ़िया से आवाज आ रही है तुमारी क्लियर आवाज आ रही है यह आपका भी अच्छे से सुनाई लिए है चालो फर्स क्लास मैं अच्छी बहुत को ऊपर रखे बात करो है और नॉर्मल हैं नीच वाज को नॉर्मल तरीके से लेके बात करो कम से कम एक एक फिट का डिस्टेंस है वाज के और मेरे बीच में ठीक है चलो तैंक यू सो मजा टेस्टिंग के लिए चलो रखता हूं मैं ओके बाइश देख सकते बहुत बढ़िया तरीके से जो है स्मार्ट वाज ने काम किया औ और मेरे को भी आवाज अच्छे से आ रही थी यानि कि स्पीकर और माइक्रोफोन दोनों बहुत सई तरीके से काम कर रहे हैं तो अब दोस्तों बात आती है कि अगर आप यूजर डिफाइन वाज फेस रखना चाहते है यानि कि आपके उपर वाज फेसे बहुत सारे वह चाहते हैं और उसके बाद मन चाहां जो भी आप वाज फेस लेना चाहते है डाइल लेना चाहते है वह आप आडिक कर सकते हैं तो यहां पर देखिए मैंने ले लिया है एक अप्लाइ करेंगे और यह देखे यह आपके स्मार्ट वाच पे कुछी सेकेंड के बाद जो है अमुलेट डिस्पले है जो अच्छा कासा जो है नजर आता है इसी की साथ अगर आप चाहते हैं कि आप अपना कोई फोटो रखना चाहते हैं स्मार्ट वाच के ओपर तो उसके लिए भी ऑप्शन अविलेबल है बैक्राउंड सेलेट करें सेलेक्ट फोटो करें अलाव एक लेता हूं यह बॉटम में डिट इन टाइम आ गया है और फिल्ट क्लिक फॉर अप्लाए तो यहां पर देख सकते हैं कि स्मार्ट वाच पर फोटो में अप्लाए हो गई और बहुत ही बढ़िया जो है नजर आ रहा है बहुत साही नजर आ रहा है एमोलेट डिस्पले होने क अगर आपको लगता है कि यह वाली स्मार्ट वाच मुझे खरीदनी है मेरे पास होनी चाहिए तो इसे आप बोर्ट के ऑफिशल वेबसाइट से या फिर आमेजान डॉट एंड से सिर्फ साड़े 4,000 रुपे कीमत में खरी सकते हैं अगर खरीदना चाहती है तो पर्चस लि आईएगा टाकी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे इसी के साथ वीडियो में अगर आपको कुछ लगा है कि यार बहुत इंटरस्टिंग वीडियो था तो जरूर एक लाइक बटन दबा दीजेगा चलिए दोसों मिलते हैं अगले वीडियो के हirmत है जयुक है अँख ँखिकेशन आपको के तोस देख सबसृ करा चलिए नियुक